सकारात्मक सोच हाट में जाने में देर हो चुकी थी दोनों दूसरी बस का इंतजार कर रहे थे और अच्छानक बरसाथ होने लगी मन्ना राम सर पकड़ कर बैट गए और कहने लगे काणी के ब्याह में सत्रह रोडे यानि पहले ही बड़ी मुश्किल है और उस पर और दिक्कत पर धन्ना राम ने अपने स्वभाव के अनुसार मुस्कुरा कर कहा अच्छा हुआ बारिश हो गई अब हम देर से भी पहुँचेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है अब बाजार को लगने में भी देर हो ही जाएगी पर मन्ना राम अपने दोस्त की बात को अनसुना कर घर वापस चला गया और कह गया इतनी बारिश में बस नहीं आने वाली रुकेगी तो आ जाएगे पर धन्ना राम वहां रुका रहा और थोड़ी देर बाद बारिश कम होने पर बस आई और धन्ना राम उसमें बैट कर शहर आगया इधर मन्ना राम भागता भागता बस टॉप की तरफ आया लेकिन तब तक बस जा चुकी थी दो घंटे बाद अगली बस में बैट कर मन्ना राम भी शहर पहुँचा वहाँ उसने देखा कि पूरा बादार लगभग भर चुका है और उसे अपनी दुकान लगाने की जगा नहीं दिख रही थी वही धन्ना राम सबसे अच्छी जगा पर दुकान लगा कर बैठा था अपने मित्र को देख कर धन्ना ने कहा आजा मेरे साथ ही अपनी दुकान लगा ले मेरा माल वैसे भी लगभग खत्म होने वाला है पर मन्ना राम के मन में उसके स्वभाव के अनुसार फिर वही नकारात्मक खयाल आने लगे इसकी किसमत अच्छी है मेरे तो करम ही फूटे है और एक कोने में जाकर अपनी दुकान लगा ली और सर पकड़ कर बैठ गया जब खाने का समय हुआ तो धन्ना राम ने अपना टिफिन निकाला और खाना खाने लगा मन्ना राम चुकि जल्दी जल्दी में टिफिन लाना भूल गया था तो वह फिर से अपनी किस्मत को दोश देने लगा धन्ना राम ने मन्ना राम से साथ में खाने का आगरह किया आजा आज तेरी भावी ने बेशन के गट्टे भेजे है मन्ना रामने कहा और बेशन से मेरा पेट खराब होगा फिर मैं इधर उधर शोचाले के चक्कर काटूंगा और तुम अपना सामान बेच के निकल जाओगे। मन्ना राम ने खाने से इंकार कर दिया। इस तरह मन्ना राम अपनी नकारात्मक सोच के कारण भूखा भी रहा और अपना सामान भी नहीं बेच पाया। वही धन्ना राम खुशी खुशी अपने घर पहुचा। सीख अच्छे जीवन और अच्छे व्यापार के लिए सकारात्मक सोच बहुत जरूरी है।